राजू जी अब थोड़े सीरियस बात भी कर लेते हैं।
जी जी गंभीरता गंभीर हाँ?
आप फिल्म डेवलपमेंट काउंसिल का हिस्सा हैं।
जी जी।
चार साल बाद फिल्म सिटी की याद आई इस सरकार को। चार साल पहले कभी कोई जिक्र नहीं हुआ।
नहीं नहीं इसकी मांग चल रही थी 25 साल से। 25 साल से मांग हो रही थी। आप मतलब बहुत छोटी थी आपको तब तब आप उतना news नहीं देखती होंगी। तो पहले अखिलेश जी की सरकार में ये हुआ कि भाई पत्थर लगा, उद्घाटन वगैरह हुआ उन्नाव की तरफ, सबको मौज आ गई, सब पत्थर देख के खुश हो गए। तो उधर से वो जब भी निकलते हैं तो पत्थर देखते हैं, बोलते उनको किसी ने बताया ये पत्थर ही फिल्म सिटी है। <laughs> उनको भाई उनकी लाइन नहीं है, अखिलेश जी की मायावती जी का ये प्रोफेशन नहीं है भाई, फिल्म सिटी से उनका क्या संबंध। वो सोचे यही होती होगी फिल्म सिटी। हाँ एक पत्थर लगा है, ये कर दिया गंगा किनारे, फिल्म सिटी बन गई। उनको बताया नहीं फिल्म सिटी होती है, स्टूडियो होता है। बोले नहीं नहीं वो अभी नहीं, वो वो योगी जी कराएंगे। खैर तो योगी जी के बारे में पूरा प्रदेश ही नहीं पूरा हिंदुस्तान जानता है कि जो चीज ठान लेते हैं वो करते जरूर हैं और अवश्य करते हैं, वरना फिर गाड़ियां पलटने लगती हैं। <laughs> सो,
और ये जो फिल्म सिटी का हुआ है ना, उसके साथ साथ जेवर के एयरपोर्ट को भी ध्यान में रख के देखना चाहिए। इतना बड़ा, मैं चूंकि, अ, सिविल एविएशन का मैं स्टैंडिंग कमेटी मेंबर भी हूं एज सांसद, तो अगर उस पूरे स्वरूप को जेवर, जेवर से दिल्ली के बाहर बाहर एयरपोर्ट, जो मेन एयरपोर्ट है दिल्ली का,
वहां तो मेट्रो लाने की भी बात थी, पूरा कनेक्टिविटी उसको करने की।
जी हाँ, वो लाने की बात नहीं, वो ऑलरेडी प्लान में है, मेट्रो का हमें नहीं पता, लेकिन एक सिक्स लेन हाईवे जेवर से एयरपोर्ट दिल्ली को जोड़ना और वो जेवर के एयरपोर्ट से मात्र चार किलोमीटर की दूरी पे इतना बड़ा फिल्म सिटी का पूरा प्लान है, जगह जगह निश्चित हो चुका है।
मैं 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 बता रहा हूँ वो जी वो मेरे विभाग है, मैं कोई पागल थोड़ी यहाँ बैठा हूँ, मैं ही चेयरमैन हूँ। अच्छा नेहा को पता भी नहीं।
नहीं, आप, आपका तारुफ तो मैंने कराया था जब, उसके बाद आपका परिचय, उसके बाद आपका परिचय, आपने खुद दिया, आपने इतने रंग भरे हमारी इस महफिल में, लेकिन अच्छी बात कर लीजिए अब।
अब अब उर्दू में बोले, सोचिए उर्दू में बोलेंगे तो ये चुप हो जाएगा। जी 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 हाँ जी हाँ। अब अब अच्छी बात भी तो कर लें, बोले जा रही हो तो, तो उसमें क्या है कि वहाँ मेट्रो स्टेशन वहाँ पे मान लीजिए दो जाके चिन्हित हो गए हैं और हाईवे के साथ साथ पैरेलल रोड भी बन गई है, अंदर भी रोड्स बन गई हैं और इलेक्ट्रिक और पानी की व्यवस्था हो गई है। और जेवर एयरपोर्ट से फिल्म सिटी तक वो ड्राइवरलेस टैक्सी बहुत जल्दी वहां चालू हो जाएगी, प्लान में आ गई, क्योंकि वहां अम्यूजमेंट पार्क भी फिल्म सिटी के अंदर है। तो ये सिर्फ आ, फिल्म सिटी तक ही सीमित नहीं, ये टूरिस्ट स्पॉट भी होगा, लोग घूमने भी आएंगे, देखने भी आएंगे। तो इलेक्ट्रिक वाली कार नहीं होती है,
देखिए मैंने
बड़ा देखिए कहाँ बनी है, देखिए जो।
मैं मैं ऑटोमोबाइल्स कवर करती हूँ, मेरी बीट है वो, तो मैं हर साल ऑटो एक्सपो में जाकर ये जो
अच्छा, ओके, अरे वो सब झूठ बात है। तो जेवर एयरपोर्ट से वहां से आएगा, आ, मतलब इलेक्ट्रिक कार, वो आठ आठ नौ नौ लोग उसमें बैठ सकते हैं, ड्राइवरलेस होगा, वो अलग व्यवस्था हो गई है। सोमवार को, इस सोमवार को डीपीआर प्रस्तुत किया जा रहा है हमारे रेस्पेक्टेड माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने, योगी जी के सामने। एक बार डीपीआर अप्रूव हो गया तो फिर इसकी बिडिंग चालू हो जाएगी और हम लोग एक महीने के बाद इसका शिलान्यास कर लेंगे, असली वाला, वो वाला नहीं कि खाली पत्थर देख रहे हैं।
असली नकली क्या होता है
असली नकली होता है जो बस पत्थर गाड़ा और चले गए, बाद में सुअरिया ने पत्थर गिरा दिया। सुअरिया घिसती है ना इसे, हाँ, हाँ वो देखते सुअरिया, मालिनी जी झूठ नहीं बोल रहे, जो पत्थर होता है आपको बहुत पता है, तो फिर वो, आ, इसलिए पत्थर गिर जाते हैं। तो इसलिए पत्थर के भरोसे नहीं रहना चाहिए, सचमुच का शिलान्यास करके और उसको कंप्लीट करना चाहिए। ये सिर्फ फिल्म स्टारों और हीरो हीरोइन तक की बात नहीं है, ये लाखों युवाओं के लिए रोजगार का विषय है, इसलिए मामला गंभीर है।
जी।
लेकिन ये सब बातें मैं हंस हंस के इसलिए बता रहा हूं कि बन, बन कोई वो थोड़ी रहा है, ऑफिस थोड़ी बन रहा है, फिल्म सिटी बन रही है जहां नाच गाना होगा, तो नाच गाने की तरह हम बता रहे हैं।
मालिनी जी,
एक चीज मैं यहाँ पर जरूर बताना चाहूंगी कि ये फिल्म सिटी के संग संग कला की जो आपने बात की, पूरे देश भर के कलाकारों के लिए भी वहां पर ये व्यवस्था है कि जो चाहें अपने लिए, चाहे एक संस्थान के रूप में, अपनी एकेडमी, अपना ऑडिटोरियम, उनको भी इसमें भूमि आवंटित की जाए।
आप बताओ।
तो इसको सिर्फ फिल्म सिटी के रूप में नहीं देखा जाए। और आपको आश्चर्य होगा, मैं नाम लेके बताना चाहूंगी कि जिस समय ये हलचल चल रही थी, news में आ रहा था कि माननीय योगी जी का ऐसा प्लान है कि वो फिल्म सिटी के लिए पहल कर चुके हैं, तो उस समय दो देश के बड़े कलाकार, एक मैं जरूर नाम लेना चाहूंगी, राशिद खान साहब कलकत्ता से, उन्होंने मुझे फोन किया। वो बदायूं सहसवान घराने के बदायूं में उनका जन्म हुआ और उन्होंने कहा कि मैं अब वापस आना चाहता हूँ, क्या इसमें हमको जमीन मिल सकती है, क्या शागिर्दों को पे हम यहाँ पर सिखाएं, और मैं यूपी लौटना चाहता हूँ। और मैं इस ऑन रिकॉर्ड बोल रही हूँ, उन्होंने मुझसे फोन पे कहा। और ये एक बहुत बड़ा भरोसा है कि एक कलाकार को यदि ये लगे कि वो वापस अब आकर के पचास साल बाद यूपी वापस आकर यहाँ पर सिखाए। पंडित बिरजू महाराज जी, उन्होंने भी मुझसे कहा कि हम लोग यहाँ पर आकर, क्योंकि वो कई लोगों ने कहा कि ये किस रूप से कैसा इसका प्रारूप है, चूंकि बहुत बड़ा, बहुत विहंगम और कल्चर में film will be a part of it.
इसके अलावा ऑडियो एडिटिंग और आर्ट के जितने और जो अम्यूजमेंट पार्क बताया राजू जी ने, वो सारी चीजें हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये आ, इतना बड़ा है कि ये दो साल के बाद मेरे ख्याल में पूरी शेप आएगी।